Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सेंटर लॉकिंग साउंड को अपनी गाड़ी के horn से कैसे कनेक्ट करें। और दोस्तों आप इसको अपने घर पर ही कर सकते हैं, वो भी सिर्फ दो सौ ढाई सौ रुपये के अंदर। और दोस्तों ये वीडियो थोड़ी सी लंबी जरूर है, लेकिन आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, नहीं तो आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आएगा। और इस वीडियो के लिए जिन्होंने कमेंट किए थे उनके कमेंट आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हो। और दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती है तो उसके लिए मुझे आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको कमेंट में उसका रिप्लाई करके बता दूंगा। तो जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। और अगर मेरा काम आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो दोस्तों इस काम को करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर चाहिए होगी दो रिले फोर पिन वाली, जो कि मैंने लोकल मार्केट से खरीदी है। और ये दोनों रिले मुझे एक सौ साठ रुपये में मिली है। और आपको अगर ऑनलाइन चाहिए ये वाली रिले तो आपको अमेजोन पर सर्च करना होगा फोर पिन रिले, तो ये वाली रिले आपको मिल जाएगी। तो मैंने तो यहाँ पर ट्रांसपेरेंट वाली खरीदी है, तो आप ज़रूरी नहीं है कि ट्रांसपेरेंट वाली ही खरीदे, बस फोर पिन रिले होनी चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, इस रिले की चार लेग दी गई होती है और इन चारों लेग पर एक अलग अलग नंबर लिखा होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो इस पे लिखा हुआ है तीस, पिचासी, छियासी, सतासी, चारों लेग पर अलग अलग नंबर लिखा होता है। तो ये नंबर आपको याद रखना है, क्योंकि इन्हीं नंबर की वजह से हमें कनेक्शन करने में आसानी होगी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो हमें अगली चीज चाहिए वो है एक वायर, जो कि इस टाइप का होना चाहिए। यहाँ पर मैं फोकस करके आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हो इसके अंदर दो वायर दिए गए हो। और इसके बाद जो हमें तीसरी चीज चाहिए वो है ये थिम्बल, जो कि मैंने आठ थिम्बल यहाँ पर लिए हैं, क्योंकि दोस्तों मेरी गाड़ी के अंदर दो हॉर्न लगे हुए हैं, इसलिए मुझे आठ थिम्बल की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपकी गाड़ी में एक हॉर्न लगा हुआ है तो आपको छः थिम्बल की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद सिंपली हमें क्या करना है, अपने बोनट को ओपन करना है। तो यहाँ पर मैंने बोनट को खोल लिया है, देख सकते हो। और मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ, मैंने जो भी सामान अपना रिले और वायर वगैरह वो आगे रख दिया है। और जो अब मेरी गाड़ी के अंदर हॉर्न लगे हुए हैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। मेरी गाड़ी के अंदर दो हॉर्न लगे हुए हैं, एक यहाँ पर देख सकते हो ये लगा हुआ है और एक दूसरी साइड लगा हुआ है, यहाँ पर देख सकते हो। तो दोस्तों जिनकी गाड़ी में एक हॉर्न लगा हुआ है तो उनको भी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, उनका प्रोसेस भी मैं साथ ही साथ बताता हुआ चलूँगा, इसलिए दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो हमारा हॉर्न लगा होता है इसके अंदर दो वायर लगे होंगे, तो इनको सिंपली यहाँ से पकड़ के दोनों वायर को निकाल देना है। और फिर इसके बाद जो दूसरा हॉर्न लगा है उसके भी दोनों वायर को पकड़ के यहाँ से निकाल देना है कुछ इस तरीके से। और जिनकी गाड़ी में एक हॉर्न लगा हुआ है तो उनको तो सिर्फ एक का ही निकालना पड़ेगा, तो यहाँ पर जिनके दो हॉर्न लगे हुए हैं उनको दोनों हॉर्न के निकाल लेने हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमें इस वायर को लेना है और इसके एक हिस्से को पकड़ के और दोनों वायर को बाहर निकाल कर इनको छील लेना है। इसके बाद दोस्तों हमें इसमें थिम्बल को अटैच करना है। यहाँ पर दोनों वायर में एक एक थिम्बल लगा देना है। तो वायर में थिम्बल को कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सिंपली वायर को यहाँ पर कुछ इस तरीके से फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद थिम्बल के अंदर रखकर और एक प्लास लेना है आपको। प्लास की मदद से इस थिम्बल को मोड़ना है ताकि वायर इसके अंदर अच्छे से भिच जाए और यहाँ पर हमारा थिम्बल वायर में अच्छे से फिक्स हो जाए। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो हमारा थिम्बल वायर में अच्छे से लग चुका है और कुछ इसी तरीके से हमें दूसरे वायर में भी थिम्बल को अटैच कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे दोनों वायर में थिम्बल लग चुका है और अब इन दोनों वायर को हमें क्या करना है, जो हमारा एक हॉर्न लगा हुआ है इधर, तो इस वाले हॉर्न में एक एक करके दोनों थिम्बल को यहाँ पर लगा देना है कुछ इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर दोनों थिम्बल हमारे लग गए हैं हॉर्न में। और इसके बाद हमें क्या करना है, ये वाला वायर हमें दूसरे हॉर्न तक ले जाना है। ठीक है दोस्तों, जहाँ तक हमारा ये दूसरा हॉर्न लगा हुआ है वहाँ तक ले जाकर इस वायर को यहाँ से कट कर देना है। तो मैं इस वायर को यहाँ से कट कर लेता हूँ और दोस्तों कट करने के बाद इस वायर को यहाँ से छीलना है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे कि मैं यहाँ से इस वायर को छीलने के लिए दूसरे की मदद ले रहा हूँ, तो दोस्तों मैं यहाँ पर कैमरे को सेट कर दूंगा और मैं ये काम आपको खुद ही करके दिखाऊंगा। तो वायर को यहाँ से मैं छील लेता हूँ पहले। और दोस्तों मैंने कैमरे को पीछे सेट कर दिया है तो आपको हॉर्न नहीं दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन ये वायर मैंने यहाँ से छील लिया है। ठीक है दोस्तों, अब इस वायर को यहीं पर छोड़ के अब एक दूसरा वायर और लेना है और उस वायर को भी आपको छील लेना है। ठीक है, और छीलने के बाद ये जो अलग से मैंने वायर लिया है इन दोनों वायर को मैं एक जगह जोड़ दूंगा। तो यहाँ पर जो येलो वायर है उसको येलो में जोड़ दूंगा और जो वाइट वाला वायर है उसको वाइट में जोड़ दूंगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ये दोनों वायर को जोड़ने के बाद इसमें हमें अब थिम्बल कनेक्ट करना है। दोनों वायर के अंदर एक एक थिम्बल कनेक्ट करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दोनों वायर हो जाएंगे। और दोस्तों इसके बाद हमें क्या करना है, इस पर अच्छे से टेप लगानी है यहाँ पर। तो टेप को देख सकते हो मैं किस तरीके से आपको लगा कर दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको टेप लगा लेनी है दोनों थिम्बल के ऊपर। तो ये टेप लगने के बाद कुछ इस तरीके से वायर तैयार हो जाएगी। और अब क्या करना है, इन दोनों थिम्बल को लेकर हमें जो हमारा दूसरे वाला हॉर्न है यहाँ पर देख सकते हो, इसमें दोनों थिम्बल को हमें लगा देना है। तो लगने के बाद यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से हमारा सेटअप तैयार हो जाएगा, यानी कि हमारे दोनों हॉर्न एक वायर से कनेक्ट हो गए हैं। और दोस्तों उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमने इसमें एक एक्स्ट्रा वायर जोड़ दिया था तो इस वायर का जो कवर है उस कवर को पूरा उतार देना है, यानी कि वायर को बिल्कुल नंगा कर देना है। और इसको नंगा करने के बाद इस कवर को यहाँ से कट कर देना है। और कट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ये दोनों वायर हमारे ऐसे अलग-अलग हो गए हैं। और इसके बाद इनमें से हमें एक वायर को यहीं पर ग्राउंड कर देना है कार की बॉडी में।
तो इस वायर को हम यहाँ से कट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये वायर हमें ज़्यादा लंबा नहीं चाहिए। तो वायर को कट करने के बाद इस वायर को थोड़ा सा लंबा छील लेना है और यहाँ पर ये पास में आप कोई भी नट में इसको ग्राउंड कनेक्शन दे सकते हैं। तो नट को सिंपली थोड़ा सा लूज़ करेंगे और उसमें इस वायर को लपेटने के बाद और नट को दोबारा से यहाँ पर टाइट करना है अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा इस हॉर्न का नेगेटिव कनेक्शन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है दोस्तों। तो इन दोनों वायर में से किसी भी एक वायर को आप नेगेटिव बना सकते हैं और ये जो दूसरा वायर हमारा बचेगा ये हमारा पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों ये वाला प्रोसेस यहाँ तक उन लोगों को करना है जिनकी गाड़ी में दो हॉर्न लगे हुए हैं, और जिनकी गाड़ी में एक हॉर्न लगा हुआ है तो उनको ये प्रोसेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपली इस वायर को लेकर उसमें थिम्बल लगाने हैं और थिम्बल लगाने के बाद हॉर्न में लगा देना है और उनमें से एक वायर को ऐसे कार की बॉडी में लगा देना है और दूसरे वायर को ऐसे लंबा छोड़ देना है, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद हमें कोई भी एक रिले को यहाँ पर ले लेना है और रिले को लेने के बाद ये जो दो वायर यहाँ पर देख सकते हो, वीडियो की शुरुआत में हमने हॉर्न में से निकाल दिए थे, तो इन दोनों वायर को हमें इस रिले में लगाना है, ठीक है। तो एक वायर को पिचासी नंबर की लेग में लगाना है और एक वायर को छियासी नंबर की लेग में लगा देना है। कोई भी वायर किसी भी लेग में लगा सकते हो, नेगेटिव पॉजिटिव का कोई चक्कर नहीं है इसमें, लेकिन बस पिचासी और छियासी वाली लेग में ही लगाना है, ठीक है। यहाँ पर हमारे ये दोनों वायर लग चुके हैं और इसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर फिलहाल इस रिले को हमें ऐसे ही रख देना है और ये जो वायर हमने यहाँ पर छोड़ा हुआ था तो इस वायर को उठाकर और रिले तक इसको नापना है, ठीक है। यहाँ पर रिले तक जितना भी ये वायर आता है उसको नापकर और इसको यहाँ से ऐसे कट कर देना है। कट करने के बाद इन दोनों वायर को यहाँ से छील लेना है एक साथ, ठीक है। छीलने के बाद इन दोनों वायर को एक जगह जोड़कर इस वायर में हमें एक थिम्बल जोड़ना है, इसीलिए यहाँ पर हमने इसमें एक कट मारा है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने इसमें एक थिम्बल को लगा दिया है और थिम्बल को लगाने के बाद इस पर हमें टेप लगानी है। ये पार्ट मैं आपको पूरा इसलिए दिखा रहा हूँ दोस्तों ताकि आपको समझ में आ जाए टेप कहाँ तक लगानी है। तो इस वायर पे हमें एक साइड पूरा टेप लगा देना है, क्योंकि दोस्तों हमारा इंजन कंपार्टमेंट में बहुत ज़्यादा हीट रहती है, तो इसलिए जो ऐसी नंगी वायरिंग होगी उन पे हमें पूरी को टेप से कवर करके रखना है वायर को। और वायर पर टेपिंग करने के बाद दोस्तों इस रिले को यहाँ से उठाना है और इसमें जो सतासी नंबर वाली लेग है उस लेग में इस थिम्बल को यहाँ पर हमें घुसा देना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद इस वाले वायर को फिलहाल यहीं पर छोड़ देना है और दोस्तों अलग से एक वायर ले लेना है जिसको हमें बैटरी से लेकर और इस रिले तक लेकर आना है, यानी कि इतना लंबा वायर आपको नाप लेना है उसके बाद इस वायर को छीलकर इसमें एक थिम्बल को अटैच करना है। तो यहाँ पर मैंने थिम्बल इसमें लगा दिया है और थिम्बल को लगाने के बाद दोस्तों इस पूरे वायर को आपको टेप से कवर करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको जैसे पहले बता ही दिया था कि इंजन कंपार्टमेंट में हम जितनी भी नंगी वायरिंग करेंगे उसके ऊपर टेप ज़रूर लगानी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ये हमारा वायर पूरा तैयार हो चुका है थिम्बल लग के और टेप लग के। ठीक है, तो अब हमें इसको क्या करना है, जो हमने थिम्बल लगाया है इसमें, उस थिम्बल को इस रिले की हमें 30 नंबर वाली लेग में घुसा देना है। और रिले में थिम्बल को लगाने के बाद इस वाले वायर को फिलहाल हमें यहीं पर ऐसे ही छोड़ देना है। ठीक है दोस्तों, और इसके बाद हमें क्या करना है, जो हमारी दूसरी रिले है उसको उठाना है। ठीक है, अब हमें दूसरी रिले पर काम करना है। तो फिलहाल इस रिले को मैं यहाँ पर रख देता हूँ। और दोस्तों जो हमारी गाड़ी में सेंटर लॉकिंग का जो हूटर लगा होता है वो यहाँ पर लगा होता है। आपकी गाड़ी में कहीं और भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर इस हूटर को यहीं पर लगाते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ में एक वायर जाता है, तो यही इस हूटर का वायर होता है। और जैसे ही आप थोड़ा सा आगे चलोगे तो यहाँ पर इसके दो कपलर आपको दिख जाएंगे, जिसकी मदद से इस हूटर को यहाँ से कनेक्ट और डिस्कनेक्ट किया जाता है। तो हमें सिंपली क्या करना है, इसमें यहाँ पर पुश बटन होता है, उसको दबाकर एक एक करके दोनों कपलर को बाहर निकाल लेंगे। और दोस्तों उसके बाद क्या करेंगे, जो हूटर वाले तरफ का वायर है उसको हूटर के ऊपर ही ऐसे लपेट देंगे, क्योंकि अब इस हूटर का कोई काम नहीं है, ये बेकार है। ठीक है, और ये जो दूसरे हाथ में हमारे वायर रह जाता है यही वायर हमारा काम आने वाला है। उसके बाद दोस्तों हमारी जो दूसरी वाली रिले है उसको उठाना है और ये जो हमारे दो वायर है इसको इस रिले में लगाना है पिचासी और छियासी नंबर की लेग में। ठीक है, कोई भी किसी में लगा सकते हैं, बस पिचासी और छियासी वाली लेग के अंदर इन दोनों वायर को लगा देना है। उसके बाद दोस्तों इस रिले को यहीं पर छोड़ देना है। और जो हमारा ये पहली वाली रिले से हमने वायर दो निकाले हुए थे, एक पर तो हमने टेप लगा दी थी जो हमारा बैटरी में जाएगा और दूसरा हमने ऐसे ही छोड़ा हुआ था। तो इस वाले वायर पे हमने एक थिम्बल को लगाना है और थिम्बल लगाने के बाद इस पूरे वायर पे हमें टेपिंग करनी है। दोस्तों मैंने आपको बता ही रखा है जितने भी नंगे वायर है उन पर टेप जरूर करनी है, इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर पूरे वायर पर मैंने टेप लगा दी है और टेप लगाने के बाद इस वायर को दूसरे रिले की सतासी नंबर की जो लेग है उसमें लगा देना है। लगाने के बाद इस रिले को फिलहाल यहीं पर छोड़ देना है। और दोस्तों फिर से हमें एक सिंगल वायर को लेना है, लगभग इतना बड़ा जो हमारा बैटरी से रिले तक चला जाए। और उसके बाद फिर इसके एक साइड पर थिम्बल को लगाना है और लगाने के बाद इस पूरे वायर के ऊपर टेपिंग करनी है। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये वायर हमारा तैयार हो चुका है, एक तरफ थिम्बल लगा है और एक तरफ ऐसे ही हमने छोड़ दिया है। तो इस वायर को हमें दूसरी वाली रिले के जो तीस नंबर वाली लेग है, ठीक है, उसमें इसको लगा देना है। उसके बाद यहाँ पर दोनों रिले की तीस तीस नंबर की लेग वाले वायर रह जाते हैं। तो इन दोनों वायर को हमें क्या करना है, एक जगह पर दोनों को मिलाकर जोड़ देना है। यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से दोनों रिले की वायर को एक जगह जोड़कर बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल में लगाना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसके नट को लूज कर लिया है और सिंपली इस वायर को इस नट के ऊपर लपेट के और वापस से इस नट को मैं टाइट कर दूंगा। तो यहाँ पर हमारे बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल का कनेक्शन भी हो गया है। उसके बाद हमें क्या करना है, इस वाली रिले को उठाना है। उठाने के बाद इस रिले के चारों थिम्बल को हमें टेप से कवर करना है। इस पे अच्छे से टेप लगानी है, क्योंकि दोस्तों अगर हम इस पे टेप नहीं लगाएंगे तो ये थिम्बल हमारे कभी भी निकल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो टेप लगाने के बाद इस रिले को यहीं पर डाल देना है, क्योंकि दोस्तों हमने टेप को ऐसे लगाया है कि ये कहीं नहीं जाएगी, यहीं पर वायर के साथ चिपकी रहेगी रिले। और दोस्तों अब बात करते हैं हम दूसरी वाली रिले की। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे वीडियो बनाने के चक्कर में एक बात का ध्यान नहीं रहा जो कि मुझे आपको बतानी चाहिए थी। ये जो दो वायर ऊपर दिख रहे हैं, इन दोनों वायर को हमें ऊपर से नहीं ले जाना था, इनको हमें नीचे से लाना था। तो आप पहले से ही ध्यान रखना, इस वायर को नीचे से ले जाना। तो दोस्तों अब मैं इसके वायर के थिम्बल को निकाल कर और यहाँ पर रेडिएटर के पास थोड़ा सा गैप बना होता है तो यहाँ पर नीचे से ले जाकर इस वायर को सिंपली दोबारा से रिले में लगा दूंगा। ठीक है दोस्तों, आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। इन वायर को हमें नीचे से ले जाकर रिले में फिट करना है। ठीक है, ये जल्दबाजी में मुझे ध्यान नहीं रहा, तो अब मैंने दोनों वायर को सही से लगा दिया है और उसके बाद इस वाली रिले के चारों थिम्बल पर अच्छे से टेप कर दिया है। ये देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरीके से इस वाली रिले पर भी टेपिंग कर देनी है। टेप करने के बाद इस रिले को जहाँ पर हॉर्न लगा हुआ है वहां पर इस रिले को लगाना है। तो सिंपली हॉर्न का नट खोलकर और यहाँ पर हॉर्न को और रिले को एक साथ इस नट में फंसा देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सारा काम कंप्लीट हो गया है और जो ये हॉर्न का वायर है जो एक दूसरे को जोड़ता है आपस में, ये मैंने यहाँ पर डाल दिया है कुछ इस तरीके से। और दोस्तों जो इधर वाले हॉर्न के जो दो थिम्बल लगे हुए थे, तो अब इन दोनों थिम्बल का कोई काम नहीं है, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर टेप से अच्छे से इसको कवर कर देंगे और कवर करने के बाद यहाँ पर इसको कोने में फंसा देंगे। तो यहाँ पर पहले हम सेंटर लॉकिंग साउंड को टेस्ट करेंगे। तो देख सकते हो ये हमारा सेंटर लॉकिंग तो बढ़िया से वर्क कर रहा है। और अब टेस्ट कर लेते हैं हम हमारा हॉर्न पैड भी वर्क कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों YouTube पर आपने इस टॉपिक के ऊपर और भी कई वीडियो देखी होगी, तो मेरी वीडियो आपको उनसे इजी लगी या मुश्किल लगी मुझे कमेंट जरूर करके बताना। और अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई है तो उसके लिए भी मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।